हेलो फ्रेंड, आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ नमकीन सेवइयों की रेसिपी। तो देखिए, आप देख सकती हैं कितनी अच्छी हमारी ये नमकीन सेवइयाँ बनकर के तैयार हैं और आप इसे चाय के साथ खा सकते हैं, अपने बच्चों के लंच में भी लगा सकते हैं। तो बहुत ही चटपटी हमारी ये सेवइयाँ बनकर के तैयार हैं और ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती हैं। तो चलिए फ्रेंड, अपनी ये चटपटी नमकीन सेवइयाँ बनाना हम शुरू करते हैं। तो देखिए, मैंने यहाँ पर एक बड़ी शिमला मिर्च काट के रखी है, बारीक, ज़्यादा बारीक भी नहीं, इसी तरीके से आपको पीस में काट लेनी है। और एक बड़ा मैंने यहाँ पर काट के रखा है प्याज और दो स्वाद अनुसार मैंने महीन काटी हैं हरी मिर्च और एक बड़े साइज़ का काटा है मैंने टमाटर, थोड़ी सी मैंने यहाँ पर कटी हुई ली है हरी धनिया। और ये देखिए थोड़ी सी मैंने ली है सेवइयाँ। तो ये रवा सेवइयाँ हैं जो मार्केट में आसानी से मिल जाती हैं और आप इनको आराम से ख़रीद सकते हैं कहीं से भी। तो देखिए मैंने ये ली हैं। तो चलिए अब हम इनको बनाना शुरू करते हैं। तो मैंने यहाँ कढ़ाई में गर्म होने के रख दिए और कढ़ाई में मैं डालूँगी दो चम्मच देसी घी। देसी घी को अच्छे से गर्म होने देंगे। तो देखिए देसी घी हमारा अच्छे से गर्म हो गया है। तो अब मैं इसी में डाल दूँगी अपनी सेवइयाँ जो मैंने ली हैं और इनको डाल के अच्छे से हम गोल्डन होने तक इनको हम करेंगे फ्राई। इनको भूनेंगे हम। तो जब अच्छे से ये हमारी रेड हो जाएँगी, सुनहरी हो जाएँगी, तब हम इनको, तब तक अच्छे से इनको हम भूनेंगे। लगातार चलाते हुए मीडियम गैस पे हम इनको भूनेंगे, फ्राई करेंगे। तो देखिए फ्रेंड, आप देख सकते हैं कि कलर चेंज हो गया है। लगातार चलाते हुए अच्छे से हम इसको भून लेंगे। तो देखिए कलर चेंज हो गया है और ये अच्छे से गोल्डन हो गई हैं। तो आप देख सकते हैं कि अच्छे से मैंने सेवइयों को फ्राई कर लिया है। तो अब हम इनको निकाल करके दूसरे बर्तन में रखेंगे। सभी को निकाल लेंगे और कढ़ाई को एकदम खाली कर लेंगे। अब इसी में मैं डाल दूँगी थोड़ा सा तेल और तेल को अच्छे से गर्म होने देंगे। तो तेल भी हमारा अच्छे से गर्म हो गया है। तो अब मैं इसी में डालूँगी चौथाई चम्मच जीरा। जीरा को अच्छे से भुनने देंगे। देखिए जीरा भी अच्छे से भुन गया है। तो अब मैं इसी में डाल दूँगी अपना कटा हुआ प्याज। प्याज को हम दो मिनट अच्छे से भूनेंगे। तो एकदम से इसको गोल्डन नहीं करना है, एकदम से इसको सुनहरा नहीं करना है, हल्का सा मैं दो मिनट इसको भूनूँगी। तो देखिए दो मिनट हो गए हैं और हल्का सा मैंने इसको भून लिया है। तो अब मैं इसी में डाल दूँगी कटी हुई हरी मिर्च। आप चाहें तो प्याज के साथ भी हरी मिर्च डाल सकते हैं और चाहें तो प्याज को हल्का सा भूनने के बाद हरी मिर्च डाल सकते हैं। और अच्छे से हम इसको भूनेंगे।
तो देखिए हरी मिर्च भी हमारी अच्छे से भुन गई है। तो अब मैं इसी में डाल दूँगी कटी हुई शिमला मिर्च। शिमला मिर्च को भी दो मिनट हम मुलायम होने तक अच्छे से भूनेंगे। तो देखिए आप देख सकते हैं कि शिमला मिर्च भी सॉफ्ट हो गई है, मुलायम हो गई है। तो अब मैं इसी में डाल दूँगी कटा हुआ टमाटर। और टमाटर डालने के बाद अच्छे से मैं मिलाऊँगी। और मिलाने के बाद अब मैं इसमें डालूँगी मसाले। टमाटर को एक मिनट ही हम भूनेंगे, ज़्यादा नहीं भूनना है। और इसके बाद अब हम इसमें डालेंगे मसाले। आधा चम्मच इसमें डालूँगी मैं हल्दी पाउडर। और स्वाद अनुसार आधा चम्मच ही मैं इसमें डालूँगी गरम मसाला। स्वाद अनुसार इसमें डालूँगी लाल मिर्च पाउडर। नमक डालेंगे स्वाद अनुसार। आप जैसा नमक खाते हो उस हिसाब से अपना नमक डालिएगा। और डाल के अच्छे से हम मिला लेंगे टमाटर के साथ। एक मिनट हम मसालों को अच्छे से भून लेंगे, जिसमें मसाले हमारे अच्छे से फ्राई हो जाएँ। तो एक मिनट में अच्छे से सभी मसालों को भूनूँगी। तो देखिए मैंने अच्छे से भून लिया है और मसाले हमारे भुन गए हैं। तो अब मैं इसी में डाल दूँगी अपनी सेवइयाँ जो मैंने अभी फ्राई करके रखी थी, वो मैं इसी में डालूँगी। डालने के बाद अच्छे से हम मिला देंगे मसालों में सेवइयों को। मिलाने के बाद अब मैं इसी में डाल दूँगी पानी। डालूँगी ज़रूरत के अनुसार। तो आपको आप देख सकते हैं कि मैंने इतना पानी डाला है कि जो सेवइयाँ हैं हमारी वो पानी में अच्छे से डूब जाए। उसे ऊपर नहीं डालना है, इतना डालना है कि सेवइयाँ हमारी सारी पानी में अच्छे से डूब जाएँ, पानी के अंदर हो जाए, इतना ही डालना है। तो मैं मैंने डेढ़ गिलास इसमें पानी डाल दिया है और डाल के अच्छे से मैंने मिला दिया है। मिलाने के बाद अब हम इसको दो से तीन मिनट ढककर पकाएँगे, जिसमें ये जो हमारी सेवइयाँ हैं वो सूजी की हैं तो अच्छे से फूल जाएँगी और पक जाएँगी। तो इसीलिए दो मिनट हम इसको ढक कर के पकाएँगे। पकाते समय आपको ध्यान रखना है कि आप बीच में चेक भी कर सकते हैं और अच्छे से इनको ऊपर नीचे कर दें, जिससे ये सभी अच्छे से पक जाएँ। तो देखिए मैंने इनको खोल के एक बार चेक कर लिया है। तो हम इसको हल्का सा और पका लेंगे।
तो देखिए फ्रेंड, तीन से चार मिनट हो गए हैं। अब हम सेवइयों को चेक कर लेते हैं। तो देखिए आप देख सकते हैं कि सेवइयाँ हमारी बिल्कुल बन करके तैयार है और एक एक सेवइयाँ हमारी एकदम से अलग हो गई है और कितनी बढ़िया हमारी बन करके तैयार है। तो अब मैं इसमें डालूँगी थोड़ी सी कटी हुई हरी धनिया। हरी धनिया डाल के अच्छे से मैं इसमें मिला दूँगी। और ये देखिए फ्रेंड गर्मा गर्म नमकीन सेवइयाँ हमारी बन करके तैयार हैं और ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती हैं खाने में। तो आप इसे किसी भी टाइम बना सकते हैं, सुबह शाम चाय के साथ भी खा सकते हैं, अपने बच्चों के लंच में भी लगा सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड, कितनी अच्छी हमारी बन करके ये तैयार है। रेसिपी पसंद आए तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा दोस्तों। अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलना। तो चलिए फ्रेंड, न्यू रेसिपी के साथ आप लोगों से फिर मिलेंगे। Thank you friend.